हेलो दोस्तों, welcome back to our YouTube channel. तो दोस्तों आ चुके हैं हम एक और नई वीडियो आपके साथ। इस वीडियो में बात करने वाला हूं आपके लिए एक नई रिक्रूटमेंट के बारे में, तो जो कि निकाली गई है इंडियन नेवी में, जो क्या है ग्रुप सी के पदों पर निकाली गई है। Indian navy group C civilian personnel offline form, ठीक है, जो कि ऑफलाइन है, ठीक है। तो इसी के बारे में बात करेंगे फुल डिटेल में, लेकिन इसके मेनली हम इस syllabus के बारे में बात करने वाले हैं इसमें। उससे पहले मैं थोड़ा बहुत बता दूँ आपको। तो देखो ये ग्रुप सी के लिए है और ये स्टार्ट कब से है, इकतीस से स्टार्ट हो जाएगी और इसकी जो लास्ट डेट है वो बीस तारीख है, बीस अगस्त। एज लिमिट की बात करें तो वही अठारह से पच्चीस, एज रिलैक्सेशन जैसे मिलता है वैसे। और ये आपका लेवल टू की सैलरी है, लेवल वन की, ठीक है। और पोस्ट का नेम क्या है ये देख लो, ये है सिविल मोटर ड्राइवर, ठीक है। और ये है आपकी पेस्ट कंट्रोल वर्कर, और ये अंडमान निकोबार कमांड, ये यहाँ पर, ठीक है। ये इसमें दस पोस्ट हैं, इसमें छः हैं, इसमें छः हैं, छः हैं, ठीक है, अंडमान निकोबार कमांड में। तो ये जो पोस्ट हैं ये आपका मेनली अंडमान निकोबार में ही पोस्टिंग की जाएगी। तो देख के डालना अपना फॉर्म, जैसे भरना चाहो वैसे, ठीक है। और ऑल इंडिया से भर सकते हो कोई भी, ठीक है। और इसमें देख लो पूरा ये दिया है, ये मैं पीडीएफ डाल दूंगा टेलीग्राम पे। मेनली इस वीडियो में बात करने वाला हूँ इसके syllabus के बारे में, ठीक है। तो syllabus के बारे में बात करते हैं। तो देखो syllabus क्या है कि syllabus आपका जनरल इंटेलिजेंस, रीजनिंग और न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड, यहाँ से बीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जनरल इंग्लिश से बीस क्वेश्चन और जनरल अवेयरनेस से दस क्वेश्चन और आपके अवेयरनेस इन रिलेवेंट फील्ड यहाँ से पचास क्वेश्चन, टोटल हंड्रेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। अब टॉपिक वाइज देखते हैं, टॉपिक वाइज क्या क्या syllabus है। तो ये देखो ये सारे टॉपिक दिए हैं, general intelligence, reasoning and numerical aptitude, इसका दिया द टेस्ट विल इंक्लूड, इसमें दिया है आपका सिमिलरिटी डिफरेंशियस हो गया, ठीक है, डिफरेंसेस, और ये एनालॉगी हो गया, जितनी भी एनालॉगी होती हैं, स्पेस विजुअलाइजेशन, ठीक है, और आपका जजमेंट, मतलब ये है कि सारी जो भी रीजनिंग है वो सब दे दिया। नॉन वर्बल भी है इसमें, नॉन वर्बल, ठीक है, arithmetic series, number series, non verbal series, figure classification, मतलब इसमें जो वर्बल, वर्बल रीजनिंग है, नॉन वर्बल दोनों हैं, ठीक है। अब इसी तरह से मैथ का देखते हैं, मैथ का क्या syllabus है। तो मैथ का देखो आपका ये हो गया होल नंबर, डेसिमल हो गया, fraction and relationship between the numbers, percentage आ गया, प्रॉफिट लॉस आ गया, रेशियो प्रपोर्शन आ गया, square root, average, interest, time and distance, time and work and height and distance, degree and radian और मेजर, बेसिक अल्जेब्रिक, ठीक है, आइडेंटिटीज। तो ये आपका syllabus, बार डायग्राम पूछ रहा है और पाई चार्ट, ठीक है। तो इस तरह से आपका मैथ का syllabus दिया है और ये आपका इंग्लिश का है।
इंग्लिश का देख लो, इसमें क्या क्या है आपका, इंग्लिश लैंग्वेज से पूछे जाएंगे, इट्स इसकी वोकैबुलरी से पूछे जाएंगे, ग्रामर से, और ये आपका sentence structure, synonyms, antonyms and correctors use, ठीक है, मतलब मिसपेल्ड और करेक्ट जो आपकी एरर होती है वहाँ से भी पूछे जाएंगे क्वेश्चन। और ये आपका जनरल अवेयरनेस का है, ये पूरा देख लीजिए। तो इस तरह से आपका सिलेबस है। और इसमें यदि आपको कोई भी डाउट है, पूरा एलिजिबिलिटी कैसे है क्या है, ठीक है, पूरा अगर वीडियो चाहते हो तो बता देना और पूरी बना दी जाएगी। मैंने सिलेबस के बारे में बताई थी, ठीक है। तो और भी कोई डाउट हो पूछ सकते हो।